आज की वीडियो में आप जानेंगे कि कैसे बनता है मैदा और कैसे बनती है सूजी कुछ लोगों का मत है कि जो सूजी है वो मैदा से हेल्दी होती है तो मैदा की जगे सूजी आप खा सकते हैं तो इस वीडियो में मैं यही बताने जा रही हूं कि दोनों चीजे बनती कैसे हैं देखे मैदा तो अक्सर लोगों को पता ही होगा आप सब लोगों को पता होगा कि गेहुं के उपर का जो छिलका होता है उसको मसीनों के द्वारा उतारा जाता है और बाकी जो सफेद वाला पार्ट बचता है गेहूं का उसको बिलकुल बारीक पीसा जाता है तो मैदा तयार हो जाती है अब सूजी कैसे बनती है देखे सूजी भी गेहूं से ही बनती है तो इसमें भी क्या होता है कि जो गेहूं का ऊपर वाला जो भाग होता है उसको उतारा जाता है यानि गेहूं का छिलका उतारा जाता है और जो सफेद वाला पार्ट बचता है उसको दडडड़ा पीसा जाता इस तरे से सुजी टयार होती है, तो मैंने यह छोटी सी वीडियो आपको जानकर ही देने कि लिए बनाई है, क्योंकि बहुत सारे कुमेंट आते हैं मेरे पास और कहते हैं कि मैडम सुझी से हम यह जैसे किसी रेसिपी में मैंड़ डालती हूँ, तो मैडम क्या, इसके लिए मैं हम सूझी इस्तिमाल कर सकते हैं, तो देखे, डिसीजन आपका है, दोनों ही चीजों का प्रॉसेस मैंने बता दिया, कैसे बनाई जाती हैं तो डिसीजन आपका है कि आपको क्या यूज करना है क्या नहीं यूज करना या दोनों ही चीजें अवाइड करनी है तो ये मैं आपके उपर छोड़ती हूं तो मैंने तो आपको बस जानकारी देने के लिए ये वीडियो बनाई है वीडियो की जानकारी आपको कैसी लगी जरूर बताइएगा जानकर यह पसंद आई हो तो वीडियो को शेयर करना ना भूलें वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद अगर मुझसे कोई पुछे तो मैं तो यही कहूंगी कि दोनों ही चीजें अवाइट करनी चाहिए मैधा भी और सूजी भी जब गेहूं का छिलका धिया तो मैं तो यहीं कहूंगी कि दोनों में से कोई भी चीज़ नहीं खानी चाहिए पर अगर कभी आप казसरे हमसे सूजी का हल्बा अगसर घरों में बना है जाता है तो सूजी का हल्बा आप बना सकते हैं भा पर कभी कभी, पर जो रैसिपी होती है तो उसमें, जैसे वीक में अगर एक बार खाना हो तो हाँ कोई बात नहीं सुजी आपखा सकते हैं। मैदा से कम से कम अच्छी ही हैं।by क्योंकि वह दरदडदी हैं। बिल्कुल महीन नहीं है, क्योंकि जो मैदा है, मैदा इतना बारिक होनी की वज़े से ये आतों में जाकर चिपक जाता है, पर सूजी है, सूजी नहीं चिपकती, कारण क्योंकि ये मोटी PCV होती है, तो अगर कोई रेसिपी आपको बनानी है, जिसमें मैदा का इस्तेमाल हो र आप